हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाने जा रहे हैं टिंडे की सब्जी तो हम पहले कड़ाई में ओइल करते हैं हमने यहां तेल कर लिया है अब इसको दो मेट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे देखिए फ्रेंड दो मनेट हो चुके हैं अब इसको हम एक स्पून की हेल्प से इसको चला के देखते हैं हमारा तेल पक चुका है हमारा तेल पक चुका है तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे आदा चम्मज जीरा थोड़ी सी हीं अब हमने यह एक बड़ी प्याज काटके रखी हुई थी बड़े बड़े पीसिज में इसको डाल देंगे अब इसको हलका ब्राउन होने तक बुनने देंगे इसको अच्छे से चला देंगे अब इसको हम चेक करते हैं हमारी प्याज अभी ब्राउन हुई नहीं है फ्रेंड्स तो अभी दो मेट के लिए इसको छोड़ देंगे हमारी प्याज हो चुकी है ब्राउन इसको चलाते हैं देखिए फ्रेंड्स हमारी प्याज भुन चुकी है अब इसमें हम सबसे पहले डालेंगे दो हरी मिर्च जो मैंने पहले से काटके रखी हुई थी इसको चला देंगे अच्छे से जिससे के यह भी भुन जाएं वन मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे देखिए फ्रेंड्स वन मिनट हो चुकी हम नहीं आ लिया हल्दी पाउडर आदा चम्मच एक चम्मच धनिया पाउडर आदा चम्मच लाल मिर्च पाउडर आदा चम्मच नमक अब इसमें हम थोड़ा सा पानी कर देंगे जिससे के हमारे मसाली जले नहीं इसको अच्छे से चला देंगे अब इसको तब तक बुनने देंगे जब तक हमारा यह मसाला तेल न छोड़ दे देखिए हमारा मसाला पक चुका है हम इसको चलाते हैं देखते हैं कि देखिए फ्रेंट्स हमारा मसाला भुन चुका है तो हम सबसे पहले में पांचो ग्राम तिंडे छोटे-चोटे पीसेज में काट के रखे हैं वह डालेंगे देखिए छोटे-चोटे-पीसेज में मैंने को काट लिया है इनको अब डालते हैं इसको चला देंगे अच्छे से, इसको मिक्स कर देंगे, इसको अब हम ढखके रख देंगे पांच मेट के लिए, गैस हम सिंपे कर देंगे, देखिए फ्रेंट्स, पांच मेट हो चुके हैं, तो हम इसको चेक करते हैं, इसको चला देंगे, ताकि हमारी सब्जी जले नहीं, अभी हमारी सब्जी गली नहीं है, तो फ्रेंड्स इसको हम पांच मेट के लिए फिर से ढखके रख देंगे, पांच मेट हो चुके हैं, तो हम इसको फिर से चेक करते हैं, हमारी सब्जी गल चुकी है, थोड़ी-थोड़ी, पर फिर भी हम इसे काट के देखेंगे, अभी हमारी सब्जी टाइट है, तो अभी दो मेंट के लिए हम फिर से इसको ढखके रख देंगे, तो हम इसको चेक करते हैं, हमारी सब्जी अल्रेड़ी गल गई है, तो हमने काट के भी देखा, तो हमने यह एक टमाटर लिया है, बड़े-बड़े पीसिस में काट के रखा हुआ था, उसको डाल देंगे, और इसको मिक्स कर देंगे, अच्छे से, और टू मिनिट्स के लिए इसको चलाने के बार धक्के रख देंगे फ्रेंट्स, जिससे के यह हमारे जो टमाटर है, यह गल जाए, दो मेट हो चुके हमारे, तो हम अपनी सबजी को चेक करते हैं, देखिए हमारे टमाटर गल चुके हैं, इसको हम चला देंगे अच्छे से, कितनी अच्छी सबजी बनके रेडी हुई है, बहुत ही सिंपल तरीके से, मैंने यह बनाई है, इसमें हमने आदा नीवू का रस लिया है, इसको डाल देंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, इसको मिक्स कर देंगे, हमारी सबजी एकदम रेडी हो चुकी है, कितनी अच्छी लग रेडी है, कितना अच्छी लग रेडी है, कितना अच्छा कलर आया है, दस मिट के अंदर हमने यह टिंडी की सबजी बनाई है, इस पर हम थोड़ा सा दनिया डाल देंगे, हरा दनिया, देखिए फ्रेंट्स, कितनी अच्छी लग रही है हमारी सबजी उतनी ही खाने में भी बहुत टेस्टी है यह बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बनाई है फ्रेंड्स तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिये लाइक करिये और अपने घर में जरू ट्राई करिये फ्रेंड्स बाई बाई